दंगल 2 के बाद अपन दंगल 3 को continue कर रहे हैं और इसी क्रम में complete कोर्स का एक और पेपर जो अपन बहुत आसान और एक exact NCRT based paper आपके सामने रखा गया है तो one by one अपन सॉल कर रहे हैं मैं नवीन जोसी team chemistry CLC seeker तो basically question जो पेपर अपने पर सामने दंगल 3 जो 26 अपरिल को हुआ है आज one by one question solve कर रहे हैं तो पहला जो question है बिल्कुल आसान इन और निक है हाँ इसमें जितने इन और निक के question है हर कोई as it is NCRT के line से उठाएव questions है बिना किसी चेंज के साथ क्योंकि वह यह लाइन से जो इन जनरल एक्जाम से पसले दस सालों में पूछी गई है यह पूछी जा रही है उन lines को आप से NCRT से निकाल निकाल के आपके सामने रखा गया है जैसे पहला question की बात करूँ तो पहला question कि निकाल अलग अलग forms पही जाती है अलग अलग forms एक्जिस्ट करती है यह जो यह ऐसा योट् फोर्म से उस से कुछ forms जो है वह crystaline फोम होते हैं और कुछ अमोर्फ़स होते हैं तो अपने NCRT में जो Cast 수가 reform दे रखें और 5 की सिर्ट में बुविए एक क्रिश्ट लाइन फोम ही है क्वेश्ट और टूसरा क्रिश्टे सवस्ट लिए क्रिश्टलाइन फॉम ही पति ध्र चबाइस क्रिश्टेटमयत है यह यह एक क्रिश्टला इन फॉम में लेकि लाश्ट में जो लिखा हुआ है जो किसे लगूर जो है यह एक्चुली एमॉर्फोस फॉम में और क्रिश्टल यह रूप है सिलिका गई तो फॉस्ट कंसर आंसर चला जाए अब इसमें कोई ऐसे लोजिक चीज़ एक फैक्ट बेस बा है और यह स्टेट्में भी प्यलोक के ही है यह और पिपलोक का जो लास्ट परेग्राफ इस लास्ट परेग्राफ से अपके सामने इस स्थेट्में लुका रहा है Markie एक्चुली अलुमिनोस इलिकेट या जी यॉलाइट जो है आप है अलग टर्म में एक्स्पेयन किया गया है कि को सिलिकन एक्टम्स को यह अलुमिनियुम से रिप्लेस कर दिया जाए तो उससे जो नया फॉम मनता है उसको पर जी यॉलाइट भी कई अलग अलग टाइप के हो लेगिन उन जी लाइट को बनाया के सथा को सिलिकन एक्टम्स को किसे रिप्लेस कर दिया जाए अलुमिनियुम आयन से अलुमिनियुम प्लस 3 से अब इससे एक बात और चर्चा में आती है कि जो यह आप अलग अलग फॉम से करो तो अलग अलग जी विराइटी बनती है और सौफनिंग प्राइस को दूर करने कीया दाओ क्या तो पहले बात बिल्कुल को अडद सकत्रेश को दूर करने में काम में अपने काम में ली और घॉलाइट को परवानेंट हारेटनेस को अपनंठोल में अंपहली बात दूसरी बाद जो ZSM5 है यह एक्चुली एज एक केटलिस्ट क्रेकिंग में काम मिलेते हैं जो पैट्रोलियूम वगेरा में जो कार्बन की चेंज को ब्रेक करने में काम में तोड़ने में काम में लिया जाता है तो यह उसमें काम में आता और यह क्वेस्चन अभी पिछले साल प्रेकिंग को भी दे रखा है तो यह सट्याइब एक टेंपरेरी लिखा है और दूसरा ZMS5 नहीं काम में लिखा है और टेंपरेरी हार्ण देश्टेट्मेंट तो पहला सत्य दूसरा गलत तो इसमें आंसर चला जाएगा फर्स तो सेकेंड का करेक्ट आंसर जाता है फर्स वाना नेक्स हपान जलते हैं थैड़क्षिन के तरह कि एंवार्मेंटल केमेस्टि का बड़ा ही बेस्क क्वेस्टिन है और इस क्वेस्टिन में चीजह क्या रखिए देखो एंवार्मेंटल वह बहुत सारी जीजह है आपके दिमाग पे रहनी चाहिए तो यह जो question रखा है यह memory-based और fact-based है क्योंकि कुछ standards set किये हुए है जो पानी आपके पीने के लाइक है या नहीं इसमें कुछ standards set कर रखे हैं कि iron इतना होना चाहिए copper इतना होना चाहिए इस तरड़ का अंसर आजाएगा second memory-based question यह fact-based question देने जरूरी थे क्योंकि 2020 मेंस का exam उसमें इस टाइप के question आया करते थे और environmental की इस तरह के fact-based question का फिया रहे है इसलिए question आपके सामने रखा गया है नेक्स्ट है fourth question फोर्थ बड़ा simple सा periodic table का question है और periodic table जनरली इन अपन बात करें periodic properties के question आपके सामने आते हैं जैसे पहला इसने बोला है कि कौन सा प्रोपल्टिक एकोल्डिंग इनकरेक्ट मेंचे प्रोपल्टिक एकोल्डिंग गलत मेंचेंग में प्रेजेंट है जैसे पहली बात करूं कि इनका size का तो nitrogen family है बाप टॉटम जाते हैं तो size increase होता है तो यहां पर टॉटम वाला ही सिक्मेंस दे रखाए है size increase है तो यह सही हो गया statement को दिखेंगे लेकिन अपने को select गलत statement करना है second statement आई निकरन हो जाजो correct order आगे हैं next third पे चलता है 13 group element में अपन बात करें top to bottom जाने पर size में increment तो आता है आकार वरदित होती है लेकिन एक जगे अपने को exceptional case भी देखने को मिलता है जो गेलियम और aluminium में वहाँ पर जिसका main कारण क्या होता है transition contraction संक्रमण संकूचन उसका मुख्य कारण होता है तो इसमें size का order उसमें aluminium और गेलियम में थोड़ा सा swapping हो जाती है change हो जाता है गेलियम यहां आ जाना चीए और aluminium यहां आ जाना चीए तो उसके अलावा इसमें मतलब गलती है और कोई दिक्कत नहीं है तो यह जो size का order incorrect हो गए तो fourth के अंदर answer आजाएगा अपना third ओकी डियर चलो next चलते है फिफ्थ question फिफ्थ question बोला है कि I Cl 5 and I Cl 4 minus के लिए सही कतन है और यह जो statements दे आप देखो इसमें structure की जनरली चर्चा कर रखी है तो वह structure ही देख लेते हैं कि क्या होती है पर हाईब्रिडाइशन देख लेते हैं अब I will become incl5 दो नहीं है इसके सगेंओं जी गोία से में साथ लेक्टरोन होगे हम ठीक है यह क्लोरीन यह क्लोरीन यह क्लोरीन यह को अपके अपनी ट्रेख है जिससे आप काम करते हों तो इसमें इस ट्रिक नंबर कैलकुलेट करेंगे आपद्रिभिं इसको सा केस बन गया जिसमें 45 तो है वांट पेर एक हिल लों पेर तो अपने को पता है अउक्ता है जो जुमेटरी बनती है उसमें आज जाएंगे पांच जगों पर यह पांच अब इसका तो से प्पर ऑपन क्या वो लेंगे इस स्क्वाइर पिरामिड टाइब का बन यह सेप कैसा बन जाता है स्क्वेर पिरामीडल तो आई सीयल फॉर माइनस की बात करते है आई सीयल 4 मैनस इसमें से एक दो तीन चार पांच शे साथ और एक सीयल मैनस की तरब से बॉन बना है तो हम ऑलगत देते हैं और एक सीयल दो लोन पर यह सिच्वेशन में चार तो सिगमा ऑंड है दो लोन पर है तो उस सिच्वेशन में इसक्वार फ्लस दो इस पे भी 6 आजाएगा और यह सेम जो है ट्री इसी तरह के एलेक्ट्रोनिक अर्रेंजमेंट बनता है बेसिकली जहांपर कि इस सामने वाली ओपोजिट सेमने क्लोन पर ओर आ जाएगा तो स्क्वेर प्लेनर टाइप की स्टेक्चर बन जाएगी तो कि कौन सायन में जो सेंटर लेटर में वह स्टेक्चर बेस्ट चाए बॉल्णिंग मानों बहुत आ रहे हैं इसलिए आपके सामने रखेंगे आई एफ सिक्स माइनस है तो आई अब आयदीन में आई एफ सिक्स माइनस है ना तो आयदीन में आपको पता एक दो तीन चार साथ होगे टोटल से तो इसमें एक दो तीन चार पांच एच्छेत हो जाएंगे सिग्मा और एक और लोन पेर तो इसमें स्टेक्ट नमर आज आएगा साथ तो एसपी 3D3 आजए अपने को एसपी 3D2 के बारे में बात किया है हाला कि अभी थोड़ी देर पर आई सील 4 माइन लोन पे रिष्टेरिक नमर छे एसपी 3D2 आजाएगा चाहो तो भी चेक कर लो तो फिफ्ट में आजाएगा थर्ड वाला ओके डियर नेक्स चलते हैं सेवंथ प्वेस्टन पर सेवंथ बोलाए कि यह जो कौन सा परती चुम्ब की और उसकी बंद लंबा ही सबसे कम है से और उपर जाओगे और नीचे जाओगे तो बॉइंट फाइफ से डिक्रीज होने लग जाता है तो जिसे 13 हो गया या 12 हो गया 11 हो गया 10 हो गया इधर आओ 15 हो गया 16 हो गया 17 हो गया 18 हो पॉइंट फाइफ सा बॉन ओडर कम करते रहूं यह ट्रिक आपको सब तीचर दिन लिखवाते ही हैं और तो फूट फाइफ है यहां पर टू हो जाएगा यहां पर रवन फॉइंट ao फाइफ यहां वन हो जाएगा फिर उपर जा रहे हैं चुंआरें तो फाइफ हो इस में और कोई पॉसिबिलिटी देखनी जरूत नहीं है तो एक तो यह अपने बॉन और सबसे ज़्यादा इस जादा बॉन्द आप लेटे तो मुझे कैसे याद रहता है, 8 से लेकर 20 आंदर जो बीच में, इसके बीच में, एक तो 12 वाला, 14 वाला, 18 वाला, ये 3 होते हैं डाय मेगनेटिक, इनमें सारे सारे एलेक्ट्रोन पेल्ड होते हैं, और सारे होते हैं, पारा मेगनेटिक, ये 3 होते हैं, प्रती चुम्बक ही, और सारे होते हैं अनुचुम्बक की हैं तो मैं चेक कर लेता हूं कि इन में से तो नहीं है क्योंकि मेरों को याद इसी तरह से रहता है तो इसी वज़े से आपके सामने इस तरह गमने क्वेस्टन रखें ताकि इसकी भी प्रैक्टिस आपकी यहीं हो जाए और इनमें एजटीज एंसीयाटी की लाइंस रखी आपके सामने आप चेको रोगी उत्पता चलेगा यहीं गलत होगी बाद लीचिंग इस एक कंसेंट्र करते हैं उसका जो एक्सक्रेक्शन करते हैं आइरन पाराइटीज से आपन बचते हैं आयरन पाराइटीज एक्छलि पी वाई आएटी आई एस पाराइटीज तो आईरन पाराइट से पन लोग इसका प्यूरिफिकेशन करने से बचते हैं इसका करण एनवोर्मेंटल है अब यह एंसी आर्टिकलर जो स्टेट स्टार्टिंग में कुछ दे रखे होते हैं बेसिक चर्चा है दे रखी चेप्टर के बारे में उन चर्चों में इस बात को इंक्लूड किया हुआ है कि आईरन पाइराइड होता है यह एनवारेमेंट पर नुक्सान होता है कि ज्यादा रिलीज होगी तो इस वज़े से अपना आयरन आयरन के बहुत सारे और अवेलेबल है तो हम अवाइड करते हैं कि आयरन पाइराइड से आयरन को एक्स्रेक करना बेसिकली हिंदी में इसमें सही लिखा है कि परियावड़न तो इसमें यह जाईगा सब्सक्रांब क्या होगा है गलत और सेकंट्ध स्टीमेंट कि जाएगा है कर्थ तो सर् Sapraक्ट दो सेकेंड नांसर वि Çat रहैं को थे सब को अप सब को बता है कि graphite की le righteousness का मिली जा थि carbon graphite' की carbon graphite बिए इंट form मानिन जाती है यह समय जाती है जिससे और को reaction होने के chanceणे थोड़े कम रहते हैं तो इसलिए मैं बोसकता हूं कि carbon crashed volatile बोल सकते हों उसका cathode बना रहता है , तो बड़ा simple एक टॉल सकते हैं विद्ध अब गटनी अपचे नहीं किया दाता हैं और इस अपचे निक अपन अपन अलुमीनियम की रोड काम में लेते हैं और कार्बन ग्रेफ़ाइट इनर्टनेस रखता है इस वज़े समेल्डी को काम में लेते हो के दियर चलो तुछ में आज आएगा मैं आपके साथ आज आज के पेपर में रहे हैं उनको डिस्कस करने जा रहा हूं करें शुरू बेटा आपके पास question no.11 है the anion HCOO negative in the anion HCOO negative two carbon oxygen bonds are found to be equal length what is the reason for it आपके पास जो फॉर्मेट आयन है इस फॉर्मेट आयन में दोनों carbon oxygen bond length equal रहती है इसके पीछे region क्या है इसकी पीछे region रहता है बेटा इस तरहें का resonance यह दोनों RS है कैसी RS है बेटा यह equivalent resonance structure है equivalent resonance structure बनने से क्या होगा इन दोनों का जो real structure है उसमें contribution same रहेगा अब contribution same रहने से जो real structure बनेगी वो इस तरहें की बनेगी तो दोनों carbon oxygen bond length आपको क्या मिलेगी यहां पर same मिलेगी तो यह आपको इसका reason बताना है तो reason आपके पास क्या है two equivalent resonance structure देखें आप कौन सा option आपके लिए इसमें सही लग रहा है carbon परमाणूओं के electronic कक्षक संक्रित होते है electronic orbitals of carbon atom are hybridized यह answer नहीं है the c double bond o bond is weaker than c single bond o यह भी इसका answer नहीं है the n i n c h c w negative has two equivalent resonating structures तो इसका correct answer के आएगा बेटा third आ जाएगा यह भी इसका answer नहीं रहेगा बास समझ में आ रही है format iron में दोनो carbon oxygen bond length similar होती है equal length की होती है उसके पीछे region क्या है यह दोनो equivalent resonance structure इसलिए जो real structure बनेगी उसमें दोनों का contribution same रहेगा ठीक आगे चलें मेटा answer के आगे आगे आपके इसके अंदर question number 12 which of the following is in correct order of dissociation constant आपको 4 option दिये हैं और dissociation constant आप से पुछा है अपने कोई अच्छे से पता है कि acidic strength और dissociation constant दोनों एक दूसरे के directly proportional है dissociation constant increase होगा तो acidic strength automatic increase हो जाएगी या कहें acidic strength increase हो रही है तो dissociation constant automatic increase हो जाएगा तो first option की बात करें alkyne फिर alkyne last में alkyne है तो alkyne, alkyne और alkyne में से alkyne least acidic होता है और terminal alkyne most acidic होता है ठीक है ये बात तो सही है ये terminal alkyne है और यहाँ पर ये भी एक terminal alkyne आपको दी गई है बेटा इस terminal alkyne में ये CS3 कौन सा effect शो कर रहा है प्लस आई जो इसकी acidic strength को क्या कर देगा? कम कर देगा उसके बाद alkyne कहीं कोई problem नहीं है और last में alkyne तो ये इनकी acidic strength का भी order है decreasing order है और इनके k-a का भी decreasing order है आपसे पूछा है incorrect ठीक है? गलक पूछा है आपसे तो ये तो correct है तो ये answer नहीं आ सकता क्योंकि ये तो order correct दिया हुआ है ठीक है? आगे देखे ये answer नहीं आएगा second की बात करें methyl alcohol, ethyl alcohol, 2 degree alcohol, 3 degree alcohol तो आप देखते हैं कि यहाँ पर क्या हो रहा है? plus effect increase हो रहा है और plus effect increase होगा तो acidic strength क्या हो जाएगी बेटा? decrease हो जाएगी बस समझ में आ रही है acidic strength directly proportional minus i के रहता है और inversely रहता है plus effect के तो plus effect बढ़ेगा तो acidic strength कम हो जाएगी तो CS3 से यहाँ जाएगे plus effect बढ़ गया, plus effect बढ़ गया फिर plus effect बढ़ गया, plus effect बढ़ रहा है तो acidic strength कम हो रही है acidic strength कम होने का मतलब है यहाँ पर dissociation constant भी कम हो रहा है तो यह भी आपके पास answer नहीं आएगा वेटा ठीक है, तो यह correct है यह भी order correct है, आपको क्या चेक करना है वेटा जी? incorrect check करना है, first और second correct है इसलिए answer नहीं है थर्ड में देखें, carboxylic acid, phenol, alcohol, alcohol से strong carboxylic acid होता है phenol होता और phenol से strong क्या रहता है? carboxylic रहता है तो acidic strength का order भी correct है और dissociation constant का order भी correct है तो यह भी आपके पास answer नहीं आएगा यह तो तीनो correct order है आपको incorrect देखना है गलप आपको search करना है वेटा इसमें से यहाँ देखें, यहाँ पर आपको problem लगती ही दिखाई दे रही है यह phenol है यह तो आपके पास पिक्रिक acid है पिक्रिक acid strong acid है यहाँ पर problem है phenol के respect carboxylic acid कैसा होगा? strong acid होगा strong acid होगा तो इसका dissociation constant ज़्यादा होना चाहिए और यहाँ dissociation constant आपको क्या दिया हुआ है? कम दिया हुआ है तो इसका मतलब यहाँ पर order गलत हो गया तो इसका answer क्या आजाएगा वेटा आपके पास fourth answer आजाएगा ठीक? next 13 आपको यहाँ पर एक compound दिया है normal hexane और normal hexane को जब आप इस condition में apply करते हैं तो कौन सी reaction हो जाती है? aromatization ठीक है? तो आपके पास compound A क्या बनने वाला है? compound A आपके पास बनने वाला है बेटा जी benzene कौन सी reaction के दुरू? aromatization dehydrogenation process होता है cycleation process होता है यहाँ पर अब compound A का आप क्या कर रहे हैं? chlorination करवा रहे हैं लेकिन साथ में condition क्या दिया आपको? sunlight दिया है बेटा तो इस case में आपको यहाँ पर product क्या मिलने वाला है? B at C मिलने वाला है B at C benzene hexacloride तो आपका answer क्या आगे बेटा? थर्ड आगे आपको क्या चेक करना था? find out correct structure of B तो B आपके पास थर्ड आजाएगा B की सही सरंचना आपको पहचान नहीं थी तो answer क्या रहेगा बेटा आपके पास? थर्ड रहेगा point समझ में आया? पहला process जो है वो aromatization है जो आपको क्या बना के देगा? benzene बना के देगा benzene का chlorination करवा रहे हैं लेकिन sunlight की presence है तो आपको क्या product मिलेगा बेटा यहाँ पर? benzene hexacloride मिलेगा तो answer क्या बैठ गया? इसके अंदर आपका third next किस अभिक्रिया से 2,2-dibromopropane which of the following reaction will yield? 2,2-dibromopropane अब देखते हैं इसमें first reaction को अगर आप complete करेंगे तो 2-bromopropane बनेगा 2,2-dibromo नहीं बन रहा है answer नहीं आएगा second की बात करते हैं second में मैं पहले one mole HBR add करता हूँ electrophilic edition marconic of rule यहाँ पर यह आपके पास one mole हो गया अब इसमें one mole और add करना आपको बेटा one mole HBR आप इसमें और add करेंगे again marconic of rule आप इसमें apply कर पाएंगे one two three two two dibromopropane आपको मिल गया बेटा तो two two dibromo कहां से मिल रहा है आपको second option से मिल रहा है ठीक है third नहीं होगा answer में third क्यों नहीं होगा third में क्या मिलेगा आपको one two dibromopropane third में क्या मिलेगा one two dibromo तो third भी answer नहीं होगा fourth में आपको क्या मिलेगा बेटा यहां पर fourth में आपके पास answer जाएगा one one dibromo fourth में answer क्या जाएगा one one dibromo तो यह भी आपका answer नहीं आएगा तो answer कौन सा आया बेटा आपके पास second बात समझ में आई second reaction ऐसी है जिसमें आप HBR add करेंगे तो final answer आपको क्या मिलने वाला है two two dibromo propane मिलने वाला है ठीक बेटा next question देखें if a liquid compound decomposes at or below its boiling point then the best method for purification आपके पास कोई एक ऐसा liquid है जो अपने boiling point पर या उससे थोड़े कम temperature पर decompose हो जाता है ऐसे किसी भी liquid को purify करने के लिए best method कौन सा होता है बेटा कौन सा रहेगा क्या fractional distillation रहेगा नहीं रहेगा fractional distillation कब काम आता है जब आपके दो liquid हैं जिनके boiling point में difference बहुत कम है तो यह answer नहीं आएगा sublimation किसी solid compound को separate करने में use होता है लेकिन उस solid की property कैसी होनी चाहिए वो easily sublimate होने वाला होना चाहिए तो answer क्या आजाएगा थर्ड आजाएगा distillation under reduced pressure pressure को reduce करने से क्या होगा boiling point reduce हो जाएगा boiling point reduce हो जाएगा तो उस compound को easily हम क्या कर सकते हैं separate कर सकते हैं differential extraction आप use नहीं कर सकते हैं इसको किस के लिए use किया जाता है किसी organic compound को जो water में dissolve हो है वहाँ से separate करने के लिए differential extraction को use किया जाता है तो at present आपका इस question के अंदर answer जो रहेगा वो क्या आएगा बैटा थर्ड आ जाएगा ठीक है IOPC name पूछा है 1, 2, 3 and 4 तो number 3 पर bromo है number 2 पर methyl है 3 bromo 2 methyl तो 3 bromo 2 methyl ये रहा है बैटा 3 bromo 2 methyl butanoic acid बात समझ में आ रही है 3 पर bromo attached है 2 पर methyl है 3 bromo alphabetical order आप यूज करेंगे 3 bromo 2 methyl butanoic acid functional isomerism is not possible for which of the following class of compounds किस वरक के योगिकों के लिए क्रियात्मक समाव्यवता संभव नहीं है functional isomerism not possible बोला है बैटा इस नहीं अलकेन नाइट्राइल अलकेन नाइट्राइल में functional isomerism होती है बैटा ठीक है अलकोहल में functional isomerism होती है अगर हम अलकोहल की बात करें तो इसका functional isomer क्या बन जाता है बैटा इथर बना सकते हैं कोई प्रॉब्लम नहीं है हेलो अलकेन जो होते हैं इनका functional isomer नहीं बनता है अल्डिहाइड्स अल्डिहाइड्स का functional isomer कौन बनता है बैटा ketone बन जाता है तो आपका आंसर के आजाएगा हेलो अलकेन बात समझ में आ रही है हेलो अलकेन का आप functional isomer नहीं बना सकते अगर मानलो आपके पास क्लॉराइड से तो क्लॉराइड को आप ब्रॉमेड में थोड़ा कनवर्ड करोगे बैटा तो आंसर के आएगे आपके पास हेलो अलकेन which of the following compounds has the maximum number of chiral carbons किस योगिक में क्रिल कार्बन अधिक्तम संख्या में है देखे तो यहाँ पर आपके पास number of chiral center है 2 यह chiral center नहीं है क्योंकि यहाँ पर और यहाँ पर same है ठीक है इसके अंदर number of chiral center की बात करें तो आपके पास है 1 इसकी बात करें तो आपके पास यहाँ पर है 2 chiral center और इसकी बात करें तो इसमें chiral center कितने है 3 है तो इन 4 option में से maximum किसमें जा रहा है वेटा 4th answer ठीक देखे इसमें जब आप add करेंगे KOH in ethanol तो alcoholic KOH हो गया यह condition क्या बन गए बेटा जी alcoholic KOH alcoholic KOH कौनसी reaction को prefer करेगा E2 E2 reaction को prefer करेगा ठीक है तो यह आपके पास compound X बन गया इसमें क्या करना है HBR की reaction करवानी है HBR से reaction करवाएंगे तो इसके अंदर electrophilic addition होगा marconic of rule apply हो जाएगा यह Y compound आगया बेटा आपके पास अब इसमें क्या add किया है हमने KOH aqueous तो यहाँ पर nucleophilic substitution हो जाएगा जब nucleophilic substitution आप complete करेंगे तो यहाँ पर आपको Z मिलेगा alcohol वो भी कौनसा propane to all कौनसा अंसर आजाएगा बेटा आपके पास propane to all ठीक है पहली reaction से आपको E2 reaction complete करके alkyne मिलेगा HBR का addition electrophilic addition करवाएगे Y मिल जाएगा nucleophilic substitution करवाएगे Z मिलेगा और आपको Z ही find out करना था Z ही पता लगाना था तो propane to all आपके पास answer आगया suitable answer propane to all arrange the following compound in decreasing order of their reactivity towards unimolecular nucleophilic substitution means SN1 के बारे में बात कर रहा है एक अणोक नाभिक सनेही परतिस्थापन यानि कि SN1 के लिए reactivity देखनी है SN1 के लिए reactivity देखनी है तो हमें किस पर focus करना होगा stability of carbocatine तो देखें पहले से आपको कैसा carbocatine मिल रहा है देख लेते हैं तो यहाँ पर इस CL को remove करेंगे तो यह carbocatine बन जाएगा ठीक है आपके पास second की बात करें second में जब CL को remove करेंगे तो आपको second में यहाँ पर यह carbocatine मिल जाएगा resonance stabilized और third की बात करें तो third में आपको ऐसा carbocatine मिल जाएगा तो यहाँ पर आप देखें इसमें तो क्या हो रहा है resonance plus hyperconjugation इसमें इसमें है only hyperconjugation 3 plus 3, 8, 6 plus 2, 8 8 alpha hydrogen और यहाँ पर आपके पास है 3 plus 2, 5, alpha hydrogen तो सबसे ज़्यादा stable कौन सा होगा? यह होगा, यानि कि second इन दोनों में से stable कौन सा रहेगा? यह, यानि कि first और फिर कौन सा आजाएगा? थर्ड आजाएगा तो कार्बोकेटाइन stability जितनी ज़्यादा होगी SN1 के लिए reactivity उतनी ही ज़्यादा हो जाएगी तो आपके पास यह कार्बोकेटाइन stability का order है तो यह reactivity का order भी आपके पास रहेगा तो second, first, third first answer आजाएगा ठीक है? बात समझ में आ गए? प्रोपीन को आपको कनवर्ट करना है बेटाजी किस में? इसमें indicate which set of reagents among us the following is ideal to effect the above conversion इस conversion को complete करने के लिए कौन सा set आपके लिए इसमें suitable रहेगा बेटा चेक रहें KMNO4, OH तो यह तो क्या करेगा? यह तो इसी को break कर देगा तो यह product नहीं आएगा dilute H2SO4 इसको किस में convert करेगा? dilute H2SO4 इसको convert करेगा बेटा इसमें तो यह answer नहीं आएगा hydroboration oxidation hydroboration oxidation is suitable answer ozonolysis भी इसको यहां से break कर देगा तो answer क्या जाएगा बेटा जी आपके पास? third बास समझ में आ रहे है first में क्या होगा? यह bond break होगा और यह दोनों carbon oxidize हो जाएगे first में तो यह answer थोड़ा आएगा second में यह answer आएगा third से यह answer आजाएगा और fourth ozonolysis कर रहे हैं तो यह यहां से break होगा दोनों part LDID में convert हो जाएगे हम यह बनाना है यह तो answer क्या जाएगा आपका? third जाएगा बेटा which of the following most suitable to prepare ethoxib enzene? ठीक है देखते हैं यह तो यहां reaction नहीं होगी यह aryl halide है aryl halide में normally reaction nucleophilic substitution नहीं होती है यह as a nucleophile इस पर attack करेगा और आपको यहां पर ethoxib enzene बना के देगा बिलकुल बन रहा है यह यहां पर attack करेगा लेकिन यह भी answer नहीं आएगा क्यों नहीं आएगा? reason समझे मेटा आप इसका यह क्या रहेगा? strong nucleophile यह strong nucleophile है तो यह भी answer नहीं आएगा यह aryl halide है यह भी answer नहीं आएगा तो answer के आएगा बेटा? second बात समझ में आ रही है इन दोनों में से यह strong nucleophile है negative charge है यह neutral है जब यह strong nucleophile है तो easily कौनसी reaction complete कर देगा? SN2 reaction complete कर देगा जब easily SN2 reaction complete होगी तो ethoxib enzene आपके पास answer आ जाएगा third क्यों नहीं है? क्योंकि एक weak nucleophile है first और fourth में aryle halide है normal condition में aryle halide nucleophilic substitution reaction शो नहीं करते है ठीक है? which of the following compound with molecular formula C5H10 yield acetone onozoolysis देखें तो बेटा आपके पास है 2-methyl, 2-butene C5H10 match हो रहा है यहाँ से आपको क्या मिल जाएगा? acetone मिल जाएगा 3-methyl, 1-butene इससे acetone नहीं बनेगा ठीक है? अच्छा 2-3-diamethyl, 2-butene यहाँ पर आपके पास 1-2-3-4-5-6 C6H12 है जो molecular formula ही match नहीं कर रहा है acetone तो बन रहा है लेकिन molecular formula भी तो match करना चाहिए वेटा बास समझ में आ रही है तो acetone बनेगा लेकिन molecular formula match नहीं करेगा तो इससे तो बनेगा इससे नहीं बनेगा इससे भी नहीं लेंगे हम क्योंकि molecular formula ही match नहीं कर रहा है 2-methyl-propene C4H8 यहां से acetone तो बनेगा लेकिन molecular formula ही match नहीं कर रहा है तो यह भी हम इसके अंदर नहीं ले सकते तो आपके पास आएगा answer 3rd पॉइंट समझे बेटा आपको क्या देखना है यह 4 compound है इन 4 में से ऐसा कौन सा compound है जिसका molecular formula तो C5H10 होना चाहिए और ozonal lysis से वो क्या बनाना चाहिए acetone बनाना चाहिए तो यह molecular formula 1st और 2nd पर apply हो रहा है 3rd और 4th पर तो apply नहीं हो रहा 1st और 2nd में से 1st तो acetone बना के देगा 2nd acetone बना करके नहीं देगा बास समझ में आ गई होगी above conversion can be achieved most conveniently by which of the following अच्छा ठीक है देखें आप इसमें अगर मैं डाइबोल H एड करके hydrolysis करता हूँ तो मुझे यहाँ पर LD एड मिलेगा अगर मैं इसमें lithium, aluminium, hydride एड करता हूँ तो मुझे यहाँ पर मिलने वाला है amine अगर मैं इसमें grignard reagent एड करने के बाद इसका hydrolysis करूँगा तो मुझे यह compound मिल जाएगा कहीं कोई problem नहीं है और इसमें अगर मैं SNCl2, HCl को ले करके फिर इसका hydrolysis करता हूँ तो यह LDAD बनाएगा आपको क्या बनाना है? किटोन बनाना है बेटा तो किटोन बनाने के लिए आप देखें कौन सा यूज हो रहा है थर्ड आंसर आजाएगा फर्स्ट से LDAD बनने वाला है सेकंड से primary amine बनेगा थर्ड से जो आपको किटोन चाहिए वो किटोन बन जाएगा और फर्स से भी आपको क्या मिलेगा? LDAD मिल जाएगा बात समझ में आगे है बेटा? नेक्स्ट है 25 तमबर क्वेस्टन इसमें सिंपल से एक थर्मोडायन मेक्स का बड़ा ही सिंपल आसान क्वेस्टन और थर्मोडायन मेक्स पर इन जनरल आप देखो क्वेस्टन अबजर करो तो डिल्टा जी पर काफी चर्चा कर रहे है तो इसी टाइप को क्वेस्टन आपके साहन रखा है बहुत आसन यह बोला गया है कि कौन से मिनिमम टेंपरेचर पर हो जाएगी आपटीनिज हो जायेगी आप सबको होता है कि जब स्पॉण्टैनिज कर वा नहीं होती यह अपने को गरना होता है और डेला जी बैसिकली होता कि डिल्टा जी इस बश्टिटा effort मारेट write kहां 0 ए हूँ उससे थोड़ा से टेंपरेटर जैसे मिनियून टेंपरेटर उससे अलका सा भी ज्यादा हुआ तो वहां पर अपना रियक्शन क्या हो जागे स्पॉंटेनियस हो जाएगा यहां पर जीरो पूट करता हूं डेल्टाइज किता देरका वाईजी डेल्टाइज देरका 200 माइनस टेंपरेटर अपने क्याल्कुलेट करना चाहते हैं और टी किता आजाएगा टेंपरेटर कैल्कुलेटर यह 40 आजाएगा कि दोनों जूस में किलो जूनों कुछ नहीं है तो टी की वल्यू किता आजाएगी 200 अपन फॉर्टी किता आजाएगा फाइफ केल्विन बाला मिनिमाम वो फाइफ केल्विन जिसके अबाव होते ही आप क्या कर सकते हो प्रोसे जिसमें बोला गया है कि एक अभीगरिया जिसमें केवल द्रव उठो सवस्थाएं हो तो निम में कौन सा सकते हैं यह बहुत प्यारा क्वेशन एक लाए ने बड़ी अच्छे से डिसकस कि हुई है NCRT में एक बहुत अच्छे तरीके से enthalpy, physical variable, physical quantity बहुत सकते हैं इसको बहुत अच्छे से explain किया है एक और internal energy जिसको अच्छे से explain किया गया है लेकिन वहाँ पर यह चर्चा जरूर किया NCRT ने क्यार यह दोनों enthalpy जो कहें ना कहीं सिस्टम की जो stored energy है यह stored heat है उसको represent कर रहा है लेकिन यह बोला गया कि इनका जो significance है डेल्टा H का हो तब ही अपने use लेंगे जब कोई liquid या solid ना हो तब कोई काम का नहीं है जब कोई gas हो तो इसका कोई significance है basically जब कोई gas में present होता है तो system जो है वो work involved करता है उस situation में आपको पता हो तो अपन जो H लिखा करते हैं movement का possibility जब कहीं volume में changes आये, volume में changes मतलब या तो gas बन रही हो या तो gas बन ही हो या लिक्विफाई या solidify हो रही हो उस situation में delta NG जो है negative तो compress हो जाएगा मामला तो इस तरह से में बोल सकता हूं कि जहां PV involved हो रहा है जहां pressure volume change हो रहा है उस पर कोई दिक्कत नहीं आता है तो यह भी एक NCRT की statement जहां पर NCRT justify करना चाहा रही है कि क्यों अपने delta H और define किया है तो solid and liquids के लिए अपन बोल सकते हैं यहां delta NG कोई रोल नहीं रहता है यहां delta NG कोई रोल नहीं रहता है ओके डियर नेक्स्ट बात करते है 27 पर 27 बोलड़ा है किसमे kp और केसी का ratio maximum आएगा बल्कुल basic question है kp और केसी का आपको relation बता होना चाहिए kp is worse to kc आर्टिक पावर क्या होता है डिल्टा एंजी अब अपने को बता है कि यदि kp का ratio maximum रखना है आपको तो आर्टिक पावर जो डिल्टा एंजी है क्योंकि आर कॉंस्टेंट वेल्यू है जो भी reaction आप comparison पर रखरे हो उसमे टेंपरेश अपना अलाग नहीं रखा होगा तो तो यहाँ डेल्टा एंजी के वेल्यू जादा होगी वहीं kp तो इसमें हो जाएगा माइनस माइनस का तीन आजाएगा तो हाइस्ट वैल्यू मैक्सिमम वहाँ पर केपी पॉन केसी ज्यादा हो जाएगा 20 सब्सक्राइगा थर्ड नेक्स ट्वंटीएट में करने पर क्या होगा देखो बैसिकली जब पन किसी बफर सोलिशनों डैल्यूट करते हैं उसके पी एच में कोई चींज नहीं होता ऐसा क्यों है यह बात करें सी एस त्री सी डबलो एच है और यह अपने एक्पिलीब्र में परजेंट अपनी आयन के साथ सी एस त्री सी डबलो माइनस आप तो डारेक्ट इसके देखो कि डैल्यूट करोगे तो यह एक एल्फा पर फरक पड़ेगा तो इसके भी एल्फा पर फरक पड़ेगा यह भी आगे जाना चाहेगा यह भी आगे जाना चाहेगा वहाँ से समझ दो अदर्वाइस आपको mathematical form समझ दिए यह तो एक theoretical अप्रोच अपन mathematical formula से काम कर सकते हैं formula क्या बोलता है पी एच इस गोल स्टू पी के प्लस लॉग के ऐसे ऑप उथा थालंट यहिफा संसरय कि बाद करते हैं वह आप कारका इस", देल्चुव्हुंशंच भी में करने हो, म्हें क्यों, क्योंकि आप सेम स्ट है यह वह आप सेम स्दूंशन हो प्रियान, और सेम के लोग की केंदर वाली टर्म है अब आप देखो कि केवल मोल्स में डिपेंडेंसी वॉल्यूम वैसे कैंसिल हो गया है हाँ यदि आप इसको एन फाइना डायूट कर दे तो साइट भॉफर खतम हो जाएगा क्योंकि वॉफर में वीक एलेक्ट्रोलाइट सी और इन फाइना की तरह एक दूर्बल विद्ध अफगटे प्रबल की तरह विवा करने लग जाता है तो अनन तनुता पर आपन बोल सकते एक बाफर खतम भी हो सकते हैं चलो नेक्स चलते हैं ट्वंटीनाइन पर एजिसी एल की सॉल्यूबिटी किसमें आप देखो कि काफी टाइम से क्वे क्याइब लगाएगा इसमें अच्टाब लगाने वाला नहीं है तो इस सब सबसारी आई फूर्थ किंदर के वल पान वहीं नहीं रहा है तुए नेक्स्ट थर्टीद बॉला जा रहा है कि एक कम यह मॉलक्यों से क्योंवaal ओनिटर है वह किता है CH2 और बोला जा रहा है कि सका इसका मॉलेक्विलर मास होता है वह एंड टाइम्स होता है इंपेरिकल मास का अब आप इन के वल्بूलर ऑपन चेक करना चाहरे हैं वो किसे कितना हो जाएगा 12 प्लस 214 तो 3 आजाएगे तो 3 आजाएगा इनकमान यहां पूट कर देते हैं तो थर्टीएट का पर परफेक्ट आजाएगा फॉस्ट ओके डियर चलो लेक्स चलते हैं 31 बिल्कुल बेसिक रेडोक्स का और जारा ओक्सण स्टेट के बारे में चर्चा होई तो यह वाला फिर स्टान के इसमें बात करो कि थोड़ा उप्लस 222 प cuerइंस प्लस 22 तो इनिक एक चलता रहता है तो आपके совершive प्लस तू तो यहां पर प्लस फोर में इसमें एक्स वाले एवरेज ऑक्षिदेस इसमें प्लस थी कैसे हाइड्रोजन प्लस वन और हम एक्स माल लिया मैनस का प्लस फोर यहां पर अपने को वाले तो मैचंग कहां बेठेगी यह रहा फिर अप्लस फोर यह रहा फिर प्लस वन यह रहा तो एक अंदर किया आगया और एक अंदर आपकर रहा डोज़ए पर जोगे बेट रहा है दी के चलो नेक्स्ट थर्टी टू बोलाएगे वहर के फिफ्थ सेल में तो उसका कोण ही है सम्वें एंगुलर मोमेंटम क्या होगा फिफ्थ के लिए तो अपने बता है अंगुलर मोमेंटम क्या होता है में वी आरा इस गोर्श टू एन एच अपने पर देखो आपके सामने बहुत आसान आसान क्वेश्टन रखे है कोई बहेंकर पजर नहीं किया है यह इनौर्गिक की बात करो तो आपको कहीं बी किसी बीतरे से कैल्कुलेस्ट को लेकर लिए क्योंकि आप देखो कि यार की चीज़े रखी गई है ओके टीर तो एंब्र इस फिफ्ट रख दो फिफ्ट सेल के लिए तो फाइफ एच अपॉन टू पाई आ जाएगा तो यहां पर टू पॉइंट फाइफ एच अपॉन गया जाएगा वाइट तो टू पॉइंट फाइफ एच अपॉन पाई स्टेट्मेंट फाल यह बोल रहा है कि एक अधिक मान होने पर गयास द्रवी करता है अधिक होती है बिल्कुछ सब्सक्राइब करता हैं जबकि बी कही ना कहीं सदट्र को पार्टिकल को रिप्रजेंट करता है तो बोला गया है कि आसानी से लिक्विपाई होगी क्योंकि यह जादा तो अट्रेक्शन भी जादा है यह अनों को प्रबलता की मापन को समझाता है बिल्कुल सही बात है उसके हाफ में ठीक है बाइजी और क्या है साथ में ऑक्सिजन और है कहां है हाफ ऑफ टेटर हाइडरल डबल हो जाते हैं उसका भी हाफ कर दिया ठीक है बाइजी अब हो गया फूर ओ कित्ता हो जाएगा यह आजाएगा टू और यह आजाएगा फूर शिक्स आजाएगा एंफ और फॉर ओ सिक्सा आजाना है तो एंफ टू ओ परफेक्ट वेटेग अपना फूर्थ बिल्कुल सिंपल सॉलेडि स्टेट का क्वेशन बढ़ाई बेसीक वे जाते हैं क्योंकि आपको देखो कि ideal non ideal और वान्ट और फैक्टर पर क्वेशन आता है या फिर या फिर ideal के साथ या एथेन के साथ ब्रोमिन लगा दिया जा एक है क्ल और यह तीन आइडिल के लेगे कार्बन टेट्रा-खलोड एंड क्लोरोफों तो कार्बन टेट्रा-खलोड और क्लोरोफोर्म किसके अंदर आ जाते हैं पॉजिटी डिवीशन के तरफ नोल आइडिल आ जाएगा तो 35 में क्या जाएगा फॉर्थ ओके डियर चलो नेक्स्ट अपन बात करते हैं सेग्मेंट भी जिसमें से आपको कुछ सेलेक्टिर क्वेश्चन करने हैं चलो तो 36 जो इन औ लोग तो दो पी एच मोंने इंडार्क ली स्टेक्चर को जा रहा है एच फॉर पी टू ओफाइफ इसका नहुता है पाइरो फोस्फूरस एसिड कैसे बनता है एस थी पी ओ तरी होता है कि उसके दो मॉलेक्यूल से एक हच टू रिमूव कर दो एक हच टू उसके दो मॉलेक जाने रखना और इसमें जित्ता इसका बैसिसीटी है इसमें दो और एक होगा तो दो चोटा से एक्चेंज कर रहा हूं मैं इसमें थोड़ा से अच्छे से रिपर्जेंट करने की स्टेक्चर को तो यह ऐसा रखना चाहता हूं एसी दो यूनिट लिजाए तो यह फिर और फिर फिर और अच और फिर एस यह याइँ से इस्से टैक्ट्र क्या हो जाएगा रिमूव जाएगा इसके टैक्चर जो एच था वैसे ही रहा यह ओएच वैसे एक वेच एच टू रिमोबर में चला गया है और यह वैसे रहा है इस मॉलेक्टिल में पी एच बोन तो दो दिखे रहे हैं आपको ठीक है यह इसमें हो जाएंगे होएंगे एच फॉर पीटू यह पाईरो फॉसपोरिक एसिड है पाई रो फॉसपोरी कैसिड यह फॉसपोर रहे है तो इस पर यहां पर भी हो है जाएगा यहां पर भी ओच जाएगा यह पानी के बांण में पो आजाएगा यह वह इसमें पी ह एक्षणी है नहीं तो इसमें इसकी वज्झे से गढ़ब़ होगी ठीकर दीकर नहीं लेकिन अब एज्ट्री पीयो तूट्री देखो तो स्थी पीओ टू में बैसी टी एक तो केवाल एक वह आजाएगा बचे दो इस पर दो एक आगे और एच फोर पी टू ओफाइफ इस पर दो एपीच मतलब आंसर क्या हो जाएगा फोर्थ मतलब चाला फॉर्थ ऑप्शन मिला अपने को जाके सारे चेक करने पड़े हैं चल अब लगती है और यह सबसे प्यारी एक्षेंट लगती है तो चल जो है अधिक लोराइड और अधिक लोरीट के अंदर क्या होता है इस परपोर्चने टो टाइट जीरो से माइनस में जाता है और प्लस फाइफ में जाता है तो लो टो रिडिए अधियर तो आंसर के दूसरे तीस परिग्राफ की पहले लाइन रखिए वसे दूसरे परिग्राफ की पहली लाइन आपके साम रखिए के में टू सेवन जाता है तो अपना पर मैगनिक एसिड बनाता है एमन एक्षेंट और मेरे को याद रहता है एक्षोली सेम ऑक्षीडेशन जब भी किसी अब पानी में डिजॉल करते हों और यही वह उक्साइड एक्षीड नेचर का है तो इन जनरल वह अपने एक्षीड फोम में आएगा और सेम ऑक्षीडेशन स्टीट में आएगा ओके दियर तो यह हमनों फोर जो आईए तो ठीक है अब क्रोमियम की बात करें क्रोमियम प्ल क्रोमियम के यह दोनों फॉर्म्स एक्विलीब्र में रहती है वह पीए चेंज करते हैं थोड़ी वेरी करती रहती है तो इसमें आज आएगा सेकंड नेक्स चलते हैं 39 के तरफ कौन सा सही कतन है फिर से स्टेट्मेंट टाइप को क्वेश्चन आपके सामने रखा है क्योंक बिल्कुल सही बात था ये व zaad the love क Нам लिखा है क्विली जब अबकरन करते हैं या पौटेशियम ड़ाइक्रों न कर तो पहले ранच होता है कंट सोलीब्लिटी होती है इससे स्टेट्मेंट है तो यह बिलकुल सभी स्टेट्मेंट है, हम लिए छार यह दोनों माद्य में जो पॉटेशिम डाइक्रोमेट ओक्षिडाइजिंग एजन्ट ओक्षिकार की तरह काम करता है कि तो नहीं। वो केवल acidic medium में ही करता है क्योंकि acidic medium में कौन सा फोम जिंदा रहता है के 2 CR2-07 dichromate वाला ही oxidizing agent का काम करता है chromate ion नहीं करता है तो यह खोटा हो जाएगा के मनोफ और परति चुंबा की होने के साथ इसका तापकरम पर आशिर दुरूबल अनुचुम्ब की विवार बिल्कुल ये एफेक्ट बड़ा एंस्यादिन चिपा के लिखा है और बड़ा अच्छा इस स्टेटमन ने बच्चे इसको छोड़ दिया करते हैं कैमनोफूर का जो हाला कि मैगनेटिक बड़ा है वह मैगनेटिक बहेविएर डिपंड करता है तेम्परीचर पे हालागी इन जर्ल उसको मैगनेटिक बिहेवर टाया लेकिन हाएट टैम्टिक वीक पैरा मैगनेटिसम आने लगए जाती हाला कि एंस इसको इन के बीगते करना विजाओ हूं तो पर यह आप ज्यान रहा है तो इस टेटमेंट करेक्ट है तो फॉर्स्ट एंड थर्ड करेक्ट है तो आंसर आजाएगा फूर्थ नेक्स चलते हैं पॉर्टी पे कौन साइश स्टेटमेंट गलत है यह बहुत प्यारा क्वेस्ट्ट थोड़ा बारीकिं के साथ कोडिनेशन के म स्टेटी को ओलमोस्ट चीजे काम में ले लिए अफूर्ट थो एक दो प्लाइट हो काम में आ गया है वीक लिगेंड है एफी प्लस टू है एफी प्लस टू काईट एडी सिक्स कॉन्फुरेशन चार अंपेड एक्टों रहेंगे ग्रोमियम प्लस टू है वीक लीकेंड फि पात करें चुम्ब क्या गुंड लग बग एक जैसा है बिल्कुल सेम नंबर ऑफ एक्टोन पैरिंग किसी में नहीं हुई तो ठीक ऐसा ही बात है सी यो एनस थ्री इस अध्या को याद करने पड़ते हैं इसको बिल्कुल प्यार से टेबल बना रहे हैं और पिसले तो आपके सामने किसी एंगल से सही है नहीं एक तो खलर आपको याद होना चीह है एक खलर भी यहार दूसरा आप एड़स्ट कर सकते हो कॉप्लिमेंटरी कलर साइकल से वी आई निभी क्योब्ड कर सकते हैवन उसका sax कॉंप्ल में क्लिः को से वेलकुल सह दिक्कत नहीं है चलो यह स्टेट्मेंट में सही है यह स्टेट्म मेंने को तो गल्स पुछा गया साथ जैम इसटोन रूबी में जो जैमि स्टोन है जो रूभी दो बेराइटी रही है एक या रूबी दे रखा एंश आ उज रिखा है रूबीज का इतना भी लिखा हुआ है और D3 configuration में DD transition होता है इस वज़ेस का जो कलर है वो विजिवर होते हैं chromium की मज़े से ओके दियर तो aluminium Al2 Aluminum Oxide का होता है ठीक है तो यहां तक ठीक है साइड सो यहां बेरिल के अंदर नहीं होता है बेरिल के अंदर नहीं होता है उसके अंदर यह चीज होती है तो यह यहां पर थोड़ी से गलती रहेगी है तो यहां पर यह अलुमिनियूm Oxide दे रहा होता है तो यह statement सही जाता है तो गलत कुछ है तो अपना थर्डा करने चाहिए क्योंकि एक बिल्कुर बेसिक बात है कि जिस व्यक्ति ने एक option सही भी रखा है तीनों गलत रखे हो वह सोच समझ के रखे होंगे या एक option गलत रखा तीन सही रखे तो बहुत बुद्धी लगा कि तीन सही भी रखे होंगे जैसे यह एक्जामपल है था ना त आपको यह सारे करने चाहिए ठीक है तो डी इट कॉन्फिग्रेशन कुछ इस तरह से डील करेगा यह डीट आ गया दो अनपे लेक्ट्रों अब इस वीक लिगेंड जो है अना ही जो है अब वैसे भी यार एक बास सोचो कि यह cn6 का कॉंप्लेक्स है cn6 में d8 में चाहिए सब्सक्राइब करें तो इसके अंदर 40 के अंदरा जाएगा थर्ड वाला नेक्स सब्सक्राइब कर रहें ताकि आप थोड़ा तरीके से काम कर लो इसे बोला है कि बहाई का अश्ट फलीकी संकुल इलेक्ट्रों इसे बोला जा रहा है कि विच अफ फोल्वाइंग आउटर ऑर्बिटल ओक्तर हाइडल कॉंप्लेक्स हैव सेम नंबर ओफ अनपेड एलेक्ट्रों आउटर होना चीन है और अनपेड लेक्ट्रों क्या होने चीन होने चेक कर लेते हैं euro M n D plus 3 है même घो प्रस्ट्सक्तार अट है most audiobook-date Can Mexico सभाइए और एमन प्लस्ट्री में है और आउटर की बात करहें तो चार अंपर अधर का में का काम करेंगी A7 जो6 में d6 रखता है यह विर एप फ़ल्ट तो डिइएका त्वेज से पर छारन प्रटेंग नहीं हो जाएगी क्या एनाइग फ्लस टू डी इट अभी थोड़ी देर पहले लिखा तो डी एट मैं अपने गदा दो यह तो इन दोनों में सेम नहीं हो गया तो फर्स्ट और थर्ड जो है उसे सेम अंपेड लेक्टोन और किसी में सेम मेचिंग नहीं आई तो आंसर क्या आसा हैगा थर्ड तो 41 का भी आंसर क्या चला गया थर्ड चलो अब देखें क्वेश्चन नमबर 42 को देखते हैं यहाँ पर मैंने क्या यहाँ लिखा है टॉलेंस रियेजेंट लिखा है टॉलेंस रियेजेंट क्या करेगा अल्ड इहाइड को कनवर्ट करेगा किसमें कार्बॉक्जलिक आइसड में तो सबसे पहले जो आपको X मिलेगा यह X कुछ ऐसा होगा यह वेटा X आपके पास रहेगा ठीक है तो देखो इसमें से X कोई आ रहा है गया यहाँ पर CWH के साथ CWO होना चाहिए तो यह भी आंसर नहीं आएगा फर्स्ट और थर्ड तो रिजेक्ट हो गए इसमें मैंने क्या एड किया सोडियम बोरो आइडराइड सोडियम बोरो आइडराइड कार्बॉक्जिलिक एसिड को रिड्यूस नहीं करता है लेकिन किटोन को रिड्यूस करके अलकोहल में कनवर्ड कर देता है तो इसके अंदर आपको मिलेगा यहाँ पर यह कौन सा कंपॉंड मिल जाएगा Y तो Y ऐसा होना चाहिए अब देखो इन में से ऐसी स्ट्रक्चर Y की कहा है यह रही यह नहीं होगा तो आंसर क्या आगया वेटा स्याकिन बास समझ में आगई टॉलेंस, रियेजेंट, अल्डियाइड को CWH में कनवर्ड करेगा किटोन में कोई चेंज नहीं करेगा यह रहा X लेकिन यह X यहाँ पर मैच नहीं कर रहा है फिर जब हम इसमें next sodium borohydride add करेंगे sodium borohydride carboxylic acid को change नहीं करेगा किटोन को किसमें convert करेगा alcohol में आंसर के आजाएगा आपके पास second answer आजाएगा ठीक है एक structure दे रखी है para toluene sulfonyl chloride यह structure हम किसकी जगए यूज कर सकते हैं हिंसबर्ग रिएजेंट की जगए यूज कर सकते हैं तो जो आप हिंसबर्ग रिएजेंट का यूज करते हैं वो इसका यूज कर सकते हैं above compound is used to distinguish primary and secondary amine तो आप इसको primary and secondary amine को distinguish करने में यूज कर सकते हैं बिल्कुल सही है primary amine के साब जब reaction करवाओगे तो जो product बनेगा वो product NaOH, KOH में dissolve हो जाएगा लेकिन secondary amine से reaction करवाओगे तो जो product बनेगा वो NaOH या KOH में dissolve नहीं होगा तो ये तो correct statement हो गया above compound doesn't react with 3 degree amine बिल्कुल सही है 3 degree amine के साथ ये compound react नहीं करने वाला क्योंकि 3 degree amine में nitrogen के पास hydrogen absent है तो ये भी statement correct है पहला statement तो दूसरा statement तो correct हो गया on treatment with diethyl amine diethyl amine आपके पास कैसा है 2 degree और 2 degree amine जब इसके साथ react करेगा जो जो product बनेगा वो product क्या होगा NAOH में insoluble होगा क्योंकि वहाँ पर acid hydrogen absent होगा और यहां क्या लिखा है product that is soluble soluble लिखा है जबकि होगा क्या insoluble तो ये आपके पास wrong हो जाएगा क्या पूछा है identify correct option पूछे हैं आपसे सही कथन की पहचान पूछिए बेटा statement first and second are correct बिल्कुल सही है first, second, third are correct third correct नहीं है third correct नहीं है वेटा देखो incorrect है statement second and third are correct यहां पर ये problem हो गई यहां पर ये problem हो गई तो आपका answer क्या चला गया वेटा first answer आ गया बास समझ में आ गई match the column आपके पास है nylon 66 आपके पास कैसा Pulleymer रोता है condensation polymer होता है nylon 66 कैसा है condensation polymer है तो Y के साथ first को match कर रही है तो ये भी आपका answer cancels हो गया और ये भी आपका answer cancel हो गया बाके तो कोई match ही नहीं हो रहा तो अब आपके पास first or second रहा Buna N, Buna N क्या है आपके पास? Homo Polymer तो नहीं है, लेकिन Addition Polymer है Buna N कैसा होता है? Addition Polymer है, Homo Polymer नहीं है Nylon 6-6 और Buna S दोनों ही Heteropolymer की केटिगरी में आते हैं किस में आते हैं मैटा? Heteropolymer क्यों? क्योंकि Nylon 6-6 और Buna N जो है different type of monomer से बनते हैं और Homo Polymer बनाने के लिए same monomer unit की requirement रहती है तो आपके पास B में 3rd आ रहा है देखो A में 1st आ रहा है, B में 3rd आ रहा है यहां से ही जा रहा है Teflon, Teflon कैसा है? Teflon एक Addition Polymer होता है और Homo Polymer भी होता है तो Homo भी है और Addition भी है तो आपका अंसर क्या चला गए है बेटा? 2nd, बास simple सी है ठीक है? An antiseptic detol is a mixture of two main components Detol के components कौन से होते हैं? Terpenol and chlorozylinol यह दो components हैं आपके पास Identify the component of detol which has two pi electrons तो आपको two pi electron वाली condition ध्यान में रखनी है ठीक है? तो यह इसका component नहीं होता और यह भी इसका component नहीं होता है यह दो component होते हैं chlorozylinol जो है इसमें तो benzenering अवलेबल होती है ठीक है? आपको two pi electron लेने है यह reject हो गया यह reject हो गया तो chlorozylinol जो है इसमें benzenering present होती है presence of benzene ring इसका मतलब six pi electrons होंगे जबकि यहां question में कैसे है two pi electrons तो यह भी answer नहीं होगा तरपिनियॉल में कैसी ring होती है बेटा? cyclohexene ring होती है तरपिनियॉल में कैसा होता है? cyclohexene ring अवलेबल होती है तो यहां पर कितने pi electron होंगे? two pi electron होंगे तो आपका answer क्या आ जाएगा? second answer आ जाएगा बास समझ में आगी बेटा? ठीक है? तो मैं उमीद करता हूँ कि आपके organic chemistry के जो questions हैं वो बिल्कुल सही गए होंगे फिर भी अगर कहीं doubt रह गया होगा तो यह video solution देख करके आपका doubt clear हो गया होगा Thank you JCLC next चर्चा करते हैं 46 के लिए बड़ा सिंपल सा statement based question फिर सापके सामने रहा है आप जाए तरदे को statement based रखें क्योंकि इस तरह कोईशन आजकल exam में आ रहे है पहला statement है जल में NACL जब मिलाया दाता है तो हिमांक में अवेनमन होता है बिल्कुल सही बात है जैसे ही आप कोई non-volatile substance मिलाओगे तो उसका freezing point depressed होगा कम में जाएगा negative हो जाएगा ठीक है और फिर बोला गया किसका कारण क्या है तो इसमें वास्प दाप में vapor pressure कम होता है तो बिल्कुल अपन इसको graph से explain किया करते है इसका अपन vapor pressure का temperature के साथ graph बनाए करते है और बोलते हैं कि जो solvent pure solvent इसका graph यह रहता है और जैसे इसका अंदर कुछ non-volatile में इसका vapor pressure decrease हो जाता है और इसका freezing point आये करता है वो कुछ नया freezing point यह आ जाता है जबकि पहले वाला freezing point यह हुआ करता था तो इसका मतलब क्या freezing point है वो depressed हुआ क्योंकि vapor pressure नहीं चाहिए यह नहीं नीच आता तो सब्सक्राइब पिछह नहीं जाता तो explanation है मेरे साब से तो फर्स टांसर आ जाएगा नेक्स सब्सक्राइब 46 में अब यह 40 सब्सक्राइब 47 47 जो question है बड़ा simple है एक time का यह बहुत अपना trending question chemical kinetics का दो स्टेप दे रखें एक slow step है slow step ही rate को लिखते हैं तो आर क्या जाएगा के oxygen की power 1 एक reactant O3 की power फिर सब्सक्राइब 1 अब यहां पर O atoms हो है ना वो क्या कर रहा है intermediate का role play कर रहा है तो इसको remove करना पड़ेगा इस equilibrium के terms है तो equilibrium का जो के equilibrium निखा जाएगा इसको के वन बोलते हैं इसको की टूब देता के कि लिए ओटू की concentration अपन ओकी concentration की power 1 अपन ओटरी की concentration नहीं आजाएगी क्या अब इस ओकी concentration की जो value हो क्या जाएगी के टू ओट्री की concentration अपन पॉट्टू की concentration यह उपर value पुट्ट कर देखा आर के रेट के टर्म में आर इस वस्टू के वन अब ओका क्या जाएगा के टू ओट्री की concentration अपन ओटू की concentration और ओट्री कांसेंट्रेशन यह एजटीस रहेगी जो पैरलल इसका रखी थी तो और ओट्री की चाहिए यह से ज़ए आप भी हटा देते हो तो क्या होगा जैसे पर जो आपका जो वर्क था वह आ वह एक तरह से यह बात हो कि कोई सर्कीट था हुस सर्कॵिस्ट से सिंबल सी बात करता हूं एक सर्कुट है जो अपने बैटरी काम कर रहा है बड़ी है और इस चल्ड़ इसका उनों जैसे ही किया होगा आप अप अब तो इसल का विपांतर वर्किंग जीरो तो ड्रॉप टू जीरो डारेक्ट जीरो पर आज आए ओके डियर नेक्स्ट बात करते हैं इसलिए बार-बार गुमाघुमा कि आपको यह क्यों रख रहे है जो अप्यूंदरेटि वालो पार्ट है उससे हम आपके सामने क्वेश्टन रख रहे हैं और यह सबसे बेसिक क्वेश्चन है कंडेक्टिविटी वाले टाइप से बोला गया है कि विशिष्ट चालकता और पूछा गया है कि इस एल का जो रेजिस्टेंस से हुआ रहा है 55 ओकिडियर तो सेल कॉंस्टेंट जिसको एल अपॉन ए बोला करते हैं या फिर जी स्टार से भी लिखा करते हैं तो आप सब को पता है कि आर इस गोस्टू क्या होता है रो एल बाई एक सिंबल सा अपने लि को ऐसे रख़ा और यह तो वन कटाल है तो हुठा सब्सट्टार आपनब गर्सको इसको अपने अश्तमकि वह रहा है क्या है कि अपने को कि औरban को नॉर्मली मिल्टिप्लाइग करने वह ना rempliब्ट से घ्रोब्टवावइक प्टिफाइव को जैल को इपने को तो 55 को 12 से multiply करना है तो यह आजाएगा 60 का जीरो आजाएगा अच्छे आजाएगा च्छे आजाएगा च्छे आजाएगा तीन पॉइंट सिफ्ट कर लो 0.66 आजाएगा तो आंसर आजाएगा सेकंड तो 49 में सेकंड नेक्स्ट ए इनकरेक्ट स्टेटमेंट है तो जो जैल है हो लिक्विड लिक्विड का जाएगा तो बैसिक अंदुर के बाउस आप सामने रखेंगे तो बहुत पैंकर कैले को यह नहीं रखी इनहीं हैईगा और इनहीं पेपरोसे जैसा पिपर आपका एक्ट यू नीट का एका ओक थैंक यू सो मुच पर वाचिंग तो कम्प्लीट करते हैं